लोग जब बेहुदा बरताव करते हैं, उन्हें लगता है कि उनपर कोई भूत आ गया था, इसलिए वो कभी सुधरते नहीं। सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, आपको नहीं पता कि ये अहंकार है कहां, पर ये अपना काम कर जाता है, है न? अगर आपने ये समझ लिया, तो परिशानी के पल कम हो जाएंगे, अपने आप, आपको कुछ नहीं करना है, मैं पूछना चाहती हूँ कि अहंकार से कोई कैसे निपड़ सकता है, खास तोर से पश्चिमी दुनिया के लोग, किसी और का अहंकार या आपका, किसी और का या हमा मेरा भी, मेरा और दूसरों का, हम एक पल में उससे निपड़ सकते हैं, अगर आप मुझे दिखा दें कि वो कहा है, तो मैं उससे अभी निपटा दूँगा, कहा है वो, हमारे व्यवहार में, आपको कैसे पता कि या हंकार है, मुझे नहीं पता, शायद आप खुदी देखिए कुछ ऐसा है, जब भी आप अच्छा वेवहार करते हैं, आपका नाम क्या है? बल्यान? बायान? जब भी आप अच्छा वेवहार करते हैं, तो आप बयान होते हैं, जब भी आप बुरा वेवहार करते हैं, तो वो मिस्टर एहंकार होता है, ये खुद को जिन्दगी भर धोका देने का एक पक्का तरीका है, आपको बस ये समझना है, इशायोग यही है, आपको बस ये अगर आप अच्छा वेभार करते हैं, वजय आप हैं, अगर आप बुरा वेभार करते हैं, वजय आप हैं, अगर आप ये समझ गए, तो आपको अपना बुरा हिस्सा पसंद नहीं आएगा, आप उसे संभाल लेंगे, निप्टाने के लिए कुछ है ही नहीं, क्या अभी आप नई, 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 बस oxygen, बस इतना बहुत है, oxygen की कमी होने पर ही आपका शरीर एक परिशानी बन सकता है, वरना आप यहाँ बैठे, खुशी-खुशी मर भी सकते हैं, है ना, वाकई, मुझे बताईए, खुश होने के लिए आपको और क्या चाहिए, कुछ नई, नई, बात बस यह है, कि आपको लगता है कि कोई और चीज है, जो आपको नाखुश बनाती है, जैसे एहंकार, ये तो वही बात हुई, कि मेरे अंदर भूद घुश गया है, लोग जब बेहुदा बरताव करते हैं, तो सोचते हैं कि उनमें कोई भूद घुश गया है, नहीं वो ये नहीं देखना चाहते कि वो बेहुदा इंसान है इसलिए वो कभी ठीक नहीं हो पाते इसलिए वो कभी सुधरते नहीं सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि अगर मेरा वेवार अच्छा है तो वज़े मैं हूँ अगर मेरा वेवार बुरा है तो वज़े मैं हूँ, अगर मैं शानदार हूँ तो वज़े मैं हूँ, अगर मैं भ्यानक हूँ तो वज़े मैं हूँ, अगर आप ये समझ गए, तो आप बहुत ही अच्छे से अपनी परिशानियों को दूर कर लेंगे, आप उन्हें जादा दिन रहने नहीं देंगे, क्यों यह पूछा यह कहा है, आप बोली मुझे नहीं पता, यह कितनी बढ़िया चाल है, आपको पता नहीं है कि एहंकार है कहां, पर यह अपना काम कर जाता है न, तो यह एक चाल है, कोई एहंकार नहीं है, यह बस आप हैं, कभी कुश्णुमा, कभी नाखुश, कभी सुन्दर, अगर आप ये समझ गए, तो परिशानी के पल कम हो जाएंगे. अपने आप, आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है. अगर आप समझ गए कि ये मैं हूँ, जो खराब बरताव कर रहा हूँ, तो वो कम होने लगेगा. अगर आप सोचेंगे कि आप अपने अहेंकार की वज़े से ऐसे हैं, या किसी दूसरे की वज़े से ऐसे हैं, तो वो कभी भी कम नहीं होगा. आप जिन्दगी भर एक परिशानी बने रहेंगे. और शायद उसके बाद भी, शायद आपको नर्क में नौकरी मिल जाए. देखिए, भ्यानक होने के बारे में ये एक बढ़िया बात है. अगर आप खुद को और आसपास के लोगों को अच्छे से यातनाएं देते हैं, तो वो आपको नर्क में नौकरी दे सकते हैं. स्वर्ग में कोई रोजगार नहीं होता, क्योंकि वहां करने को कुछ नहीं है, वो मुझे नर्क में नौकरी के लिए नहीं चुनेंगे, मुझे लोगों के साथ वाकई कठोर होना पड़ेगा, शायद तब वो मुझे चुन लेंगे, लेकिन आपको नौकरी मिल जाएगी. आप नर्क में बिरोजगार रहे, तो सबका भला होगा है न, तो नर्क में नौकरी पाने के लिए यहां प्रैक्टिस मत शुरू कीजे, यहां करवाहट की प्रैक्टिस शुरू मत कीजे, क्योंकि आप सोचते हैं कि आप भविश में नौकरी के लिए प्रैक्टिस कर रहे है आईए कम से कम मरने के बाद छुट्टी मनाते हैं अभी बहुत काम है जिन लोगों के पास अभी कोई काम नहीं है या जो लोग अभी कुछ भी सार्थक नहीं करना चाहते वो मरने के बाद नौकरी की तलाश कर रहे हैं नहीं नहीं आपको जो कुछ भी करना है अभी कीजिए आईए मरने के बाद छुटी मनाएंगे आपको इतना खुश और इतना नकारा होना चाहिए कि कोई आपको वहां नौकरी ना दे पाए आपको जब सुना होना मैं आपको जाती ना दे पाए